हेलो फ्रेंड्स, आज की हमारे वीडियो का टॉपिक है रिव्यू, जो section 114 order 47 civil procedure code में गिवन है। सबसे पहले हम देखते हैं रिव्यू का जनरल मीनिंग क्या होता है। रिकंसिडर करना, री एग्जामिन करना या रीअसेस करना। तो इसको जुडिशियल टर्म में देखेंगे तो अब रिव्यू का क्या मतलब होता है? जुडिशियली री एग्जामिन करना, ठीक है। किसी मैटर में जुडिशियली फिर से देखना, to look again to the matters referred to the court. Court उस मैटर को फिर से री एग्जामिन करेगी, रिकंसिडर करेगी, रीअसेस करेगी, तो उसको कहते हैं रिव्यू करना। कौन देखेगा और कौन रिव्यू करेगा? तो जिस कोर्ट ने, जज ने वो जजमेंट पास की होगी, वही करेंगे इसको रिव्यू। अब रिव्यू करते क्यों हैं? कोर्ट एक तरीके से अपनी मिस्टेक को करेक्ट करती है जब वो मैटर्स रिव्यू करती है। कोई एरर हो कोर्ट के कोई डिसीजन में, उसको करेक्ट करने के लिए ये किया जाता है। रिव्यू करने के लिए बहुत रेस्ट्रिक्शंस और सेट कंडीशंस हैं जो order 47 में गिवन है। ये जो राइट है Section 114 cpc में, ये एक सब्सटैंटिव राइट है, ये रिव्यू करने का राइट। और order 47 में डिटेल्ड प्रोसीजर है, रेस्ट्रिक्शंस हैं, कंडीशंस हैं, ये सब कुछ गिवन है। एक पॉइंट और है, अगर कोर्ट से कोई अरिथमेटिकल मिस्टेक हो गई हो या किसी की पार्टी के पास कोई नया एविडेंस आया हो जो उसने पहले नहीं प्रूफ किया हो, पहले नहीं शो किया हो, या कोई एपरेंट एरर डिक्री या ऑर्डर में, तो पार्टी एप्लीकेशन डालकर उसको रिव्यू करा सकती है। अब ये वर्ड है फंक्शस ऑफिशियो, ये क्या है? ये एक एक्सेप्शन है जनरल रूल का। कोर्ट ने कोई जजमेंट अगर प्रोनाउंस कर दी है तो वो फंक्शस ऑफिशियो हो जाती है, मतलब अब उस जजमेंट पे कोर्ट की पावर्स सीज हो गई है और वो उसको चेंज नहीं कर सकता, कोई एडिशन सब्ट्रैक्शन कुछ नहीं कर सकता है। कोर्ट के रिलेशन में ये वर्ड यूज़ करें तो एक लॉफुल ट्रायल के बाद जब तक कोर्ट कोई जजमेंट नहीं पास करती है, केस को रिव्यू नहीं किया जा सकता है और वो जजमेंट पार्टीज़ पे बाइंडिंग होगी, मतलब पार्टीज़ उस जजमेंट को फॉलो करेंगी। ये एक लैटिन वर्ड है और इसका एक्सेप्शन है right to review judgement. Functious officio के क्रिटिकल रिक्वायरमेंट्स हैं लॉफुल हियरिंग और ट्रायल होनी चाहिए। केस को रिव्यू करने की प्रोसीडिंग अग्रीव्ड पार्टी या इंडिविजुअल के रिक्वेस्ट पे होती है। सीपीसी के Section 152 में ये कहा गया है कि कोर्ट से अगर कोई मिस्टेक हो गई है तो वो सुओ मोटो या on the application of the applicant case को रिव्यू कर सकती है।
किसी भी केस को रिव्यू करना कोर्ट की इनहेरेंट पावर नहीं होती है। अगर कोर्ट को पावर दी गई है तो ही वो रिव्यू कर सकता है। जो दो पार्टीज टू सूट हैं उनमें से जो एग्रीव पार्टी होगी ना, वो रिव्यू एप्लीकेशन डालेगी, या कोई ऐसी थर्ड पार्टी जिसको उस जजमेंट या उस डिक्री या उस ऑर्डर से, कोर्ट के उस जजमेंट या उस डिक्री या उस ऑर्डर से कोई फ़र्क पड़ रहा हो, वो बंदा इफ़ेक्ट हो रहा हो, तो वो रिव्यू एप्लीकेशन डाल देगा। टाइम लिमिट क्या है जिसके दरमियान रिव्यू एप्लीकेशन डाली जाएगी? तो सुप्रीम कोर्ट के 1966 के रूल्स के अकॉर्डिंग रिव्यू के लिए अपील 30 डेज़ के अंदर डालेंगे। और 30 डेज़ कैसे होगी? जब से वो जजमेंट प्रोनाउंस हुई है या वो ऑर्डर डिलीवर हुआ है उस डेट से लेके 30 डेज़ के अंदर। अगर हाई कोर्ट में एप्लीकेशन डालनी है तो टाइम लिमिट 60 डेज़ हो जाती है। वही सेम कंडीशन जब से जजमेंट प्रोनाउंस हुई है तब से। अब अगर डेथ सेंटेंस या कैपिटल पनिशमेंट का केस है तो 30 डेज़ का होता है time period date of issuance of order से, मतलब जब से वो ऑर्डर इशू हुआ है उस दिन से लेके आने वाले 30 डेज़ के अंदर तक। अब ये रीजंस क्या है एक जजमेंट को रिव्यू करने के? तो जिसने रिव्यू के लिए एप्लीकेशन डाला है, अगर उसके पास कोई फ्रेश और सब्सटैंशियल एविडेंस आ जाते हैं जो वो तब प्रोड्यूस नहीं कर पाया जब ऑर्डर होना था, कोई भी रीज़न हो सकता है, शायद उसको उस एविडेंस के बारे में नॉलेज ही ना हो या कोई भी इनकम्पिटेंस, तो वो अब रिव्यू के लिए एप्लीकेशन डाल सकता है। सेकेंड है मिस्टेक या error apparent on the face of record, मतलब कोर्ट का कोई ऐसा एरर जो ऑन रिकॉर्ड साफ साफ दिख रहा हो, उस एरर को प्रूव करने के लिए कोई आर्ग्यूमेंट या कोई एग्जामिनेशन की ज़रूरत नहीं है, तो भी रिव्यू डाल सकते हैं, मतलब डाल नहीं सकते, मतलब रिव्यू हो सकता है। अगर कोई ऑब्वियस मिस्टेक है जो कोर्ट से हो गई तो भी रिव्यू की पावर्स हैं कि वो केस रिव्यू हो सकता है। अगर कोर्ट को कोई मिसकंसेप्शन हो गया किसी को लेके, जैसे सामने वाला बंदा, कोर्ट ने ऐसा सोचा कि शायद वो इंसेन है, शायद थोड़ी उसकी दिमागी हालत ख़राब है और उसके अकॉर्डिंगली ऑर्डर पास हुई है, फिर बाद में पता चलता है कि नहीं वो तो बिल्कुल ठीक था, वो एक्टिंग कर रहा था, तो कोर्ट अपनी पावर्स यूज़ करेगी और उसको रिव्यू करेगी। इसके साथ और एडिक्वेट फैक्टर्स भी हो सकते हैं। इसमें अब एक और पॉइंट है कि अगर कोर्ट के पास कोई ऐसा केस है जिसमें अपील के प्रोविजंस थे बट पार्टी ने अपील नहीं की, तो भी वो पार्टी आगे रिव्यू के लिए जा सकती है। अब हम देखते हैं ये अदर एडिक्वेट फैक्टर्स क्या हैं। अदर एडिक्वेट फैक्टर्स मतलब सम अदर रीजंस इनफ, जो नेसेसरी रीजंस हो या लॉ में स्टेटेड हो, उनका ग्राउंड्स कंसिडर होगा।
अगर गलत डॉक्यूमेंट्स मिसलीड किए गए हैं, शो किए गए हैं, तो उसके उसको डिस्कवरी ऑफ न्यू एविडेंस या apparent mistake on the face of record नहीं माना जाएगा। इसलिए इसको एनी अदर सफिशिएंट रीज़न में डालेंगे और जो क्लेम होगा रिव्यू के लिए, रिव्यू एप्लीकेशन के लिए कि केस को वापस से रिव्यू करना है, उसमें एफिडेविट देना बहुत ज़रूरी है। अब हम देखते हैं कि रिव्यू की रिक्वेस्ट रिफ्यूज़ कब होगी। अगर जजेस या ट्रिब्यूनल जिसने वो जजमेंट, ऑर्डर या डिक्री पास करी है, वो सेटिस्फाइड है कि ये जो रिव्यू के लिए एप्लीकेशन डाला गया है इसमें किसी न्यू एविडेंस की डिस्कवरी नहीं हुई है, कोई फेस ऑफ रिकॉर्ड्स में एरर नहीं है और कोई अदर सफिशिएंट रीज़न भी नहीं है, तो वो रिव्यू एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगी। वो बेसिस क्या है? तो अगर review application limited time period के बाद सबमिट की गई है और उसके लिए कोई फेयर जस्टिफिकेशन नहीं है कि इतने लेट से क्यों सबमिट कर रहे हैं, तो रिजेक्ट होगी। पहले रिव्यू हो चुका है मैटर और उसका रिव्यू ऑर्डर भी आ चुका है, तो दोबारा रिव्यू नहीं होगा। अगर एप्लीकेंट जिसने रिव्यू एप्लीकेशन डाली है वो नहीं आता है उस डेट पे जो फिक्स की गई हो हियरिंग के लिए, री एग्जामिनेशन के लिए, और उसने कोई फेयर रीज़न भी नहीं दिया है, या अगर उसने कोई रीज़न दिया तो वो फेयर नहीं है, तो भी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगी। अब अगर दो या दो से ज़्यादा मैजिस्ट्रेट हैं तो जो मेजॉरिटी का डिसीजन होगा वो कंसिडर किया जाएगा। अब नेक्स्ट है कि ये जो रिव्यू एप्लीकेशन डिनाई हुआ है ये अपीलेबल है या नहीं। तो सीपीसी के order 47 के रूल 7 में कहा गया है कि कोई भी अपील अवेलेबल नहीं है against the denial of request of review. अगर रिक्वेस्ट ऑफ रिव्यू डिनाई हो जाती है तो कोई भी अपील नहीं डाला जा सकता है, मतलब अपील नहीं होगी। अगर रिक्वेस्ट डिनाई हो गई है तो अपील नहीं होगी, लेकिन अगर वही रिक्वेस्ट अप्रूव हो जाती है तो वो अपीलेबल भी हो जाती है। अगर डिनायल इस बेसिस पे है कि एप्लीकेंट आया ही नहीं था, जो सेट डेट था उस पे एप्लीकेंट आया ही नहीं, तो एप्लीकेंट क्या करेगा? अब वो अप्लाई करेगा फॉर एन ऑर्डर ताकि उससे एप्लीकेशन को रीइंस्टेट किया जाए। रीइंस्टेट का मतलब रीस्टोर किया जाए, और कोर्ट उस एप्लीकेशन को रीइंस्टेट मतलब रीस्टोर करेगी, लेकिन सफिशिएंट ग्राउंड्स होने चाहिए कि वो क्यों नहीं आ पाया, और वो फेयर होने चाहिए, कोई बहाना नहीं होना चाहिए। ऑपोजिट पार्टी जो होती है उसको भी रिक्वेस्ट के स्टेटस के बारे में पता होना चाहिए। अब देखते हैं कि अप्लाई कौन कर सकता है रिव्यू के लिए। तो ऑब्वियसली है वही बंदा अप्लाई करेगा जो अग्रीव्ड पर्सन हो, जो अग्रीव्ड हो उस जजमेंट, ऑर्डर या डिक्री से जो सेटिस्फाइड नहीं हो वो करेगा।
एक डिक्री या ऑर्डर जिसके लिए पार्टी अपील कर सकती थी पर उसने नहीं किए तो वो रिव्यू डाल देगा। कोई ऐसी डिक्री या ऑर्डर जिसमें अपील अलाउड ही नहीं है तो अग्रीव पार्टी के पास क्या बचा? रिव्यू। जो कोर्ट ऑफ स्मॉल केसेस होते हैं उसमें जो जजमेंट आ जाती है उनके लिए भी अपील डाल सकते, उनके लिए भी रिव्यू डाल सकते हैं। लास्टली हम अपनी वीडियो को कंक्लूड करते हैं तो हमें क्या पता चलता है इस सारी वीडियो से कि जुडिशरी के पास राइट है वो अपने डिसीजन को रिव्यू करे और अगर कोई मिस्टेक हो गई है उससे तो वो उसको करेक्ट करे। ये रिव्यू करने का जो राइट होता है ये Section 114 में गिवन है, order 47 cpc में गिवन है। Section 114 में क्या गिवन है? राइट टू अपील। लेकिन order 47 में क्या गिवन है? वो रेस्ट्रिक्शंस, वो कंडीशंस, वो डिटेल प्रोसीजर जो इसमें फॉलो होंगी। कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 137 ने सुप्रीम कोर्ट को एम्पावर किया है कि वो अपने डिसीजंस को रिव्यू कर सके। कोर्ट के पास ये जो रिव्यू का पावर है इसका एम क्या है? इसका एम है कि जस्टिस डिलीवर हो। एज इट इज़ सेड कि law must bend before justice, मतलब हमें जस्टिस देना है, जस्टिस के अकॉर्डिंग लॉ को सेट किया जा सकता है। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.